नमस्कार, मैं हूं निकिता रघुवंशी और स्वागत है आपका MP NEWS के इस खास सेगमेंट में जिसका नाम है न्यूज़ रूम। हर रोज़ की तरह आज भी हम आपको मध्य प्रदेश की पांच बड़ी खबरों की जानकारी देते हैं। तो चलते हैं आज की बड़ी खबर की ओर। जो पहली खबर जो हमारे पास है वो आ रही है कि Bageshwar Dham Sarkar धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के केस में बार काउंसिल ने एक जज से माफ़ी मांगी है। दरअसल मध्य प्रदेश के balaghat में जो धीरेन्द्र शास्त्री जी की कथा होने वाली थी और इसके खिलाफ जो है याचिका लगाई गई थी हाईकोर्ट में, जब उस याचिका की सुनवाई के दौरान जज और वकील के बीच में खूब बहस हुई थी, जिसका वीडियो भी काफ़ी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। और वकील को फटकार लगाते हुए जज ने यह तक कह दिया था कि उन्हें जेल यहीं से भेज दिया जाएगा। वहीं इस मामले में अब बार काउंसिल ने वकील के बर्ताव को लेकर जज से माफ़ी मांगी है और सार्वजनिक रूप से यह माफ़ी मांगी गई है, ऐसा बताया जा रहा है। वहीं दूसरी खबर जो हमारे पास आ रही है वो मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी यानी इंदौर से सामने आ रही है। ऐसी खबर सामने आई कि कल रात में इंदौर के तुकोगंज थाना क्षेत्र में वर्ग विशेष के युवकों द्वारा जो है हिंदू लड़कों के साथ जो है मारापीट और इस तरह के विवाद की जो है घटना सामने आई है। दरअसल इसके पीछे का कारण ये बताया जा रहा है कि एक वर्ग विशेष की युवती एक हिंदू धर्म की युवती के युवक के साथ जो है वो कुछ आउटिंग पे गई हुई थी। इस दौरान ही कुछ वर्ग विशेष के युवक आए और उनके आपसी में कुछ झगड़े हो गए, जिसमें एक वर्ग विशेष के युवक ने एक युवक को चाकुओं से घायल कर दिया। और इस मामले में ये मामला इतना बड़ा है कि सीएम ने इस मामले में खुद संज्ञान लिया है और वही कहा है कि इस मामले में जो है दोषियों पर कड़ी कार्यवाही भी की जाएगी जांच के बाद, और पुलिस भी इस मामले में पूरी तरीके से जांच में जुट गई है। वहीं घायल का जो है इलाज जारी है अस्पताल में। तीसरी खबर जो हमारे पास आ रही है वो आ रही है कि मध्य प्रदेश में महिला एवं बाल विकास की प्रमुख सचिव दीपाली रस्तोगी के खिलाफ हाईकोर्ट ने अवमानना का नोटिस जारी किया है और उसके पीछे वजह यह है कि निवाड़ी में पदस्थ एक महिला बाल विकास के कर्मचारी के वेतन के मामले में विभाग के द्वारा जो है लापरवाही उजागर उजागर हुई है। वहीं हाईकोर्ट के निर्देश पर प्रमुख सचिव ने इस पर जवाब नहीं दिया था, जिसके बाद district programme officer Mamta Chaturvedi ने हाईकोर्ट में अपील दायर की थी और महिला बाल विकास ने बिना कर्मचारी भवन अकेली ममता चतुर्वेदी की निवाड़ी में पोस्टिंग कर दी। शिवपुरी और अन्य जिलों में पद खाली होने के बाद भी चतुर्वेदी को निवाड़ी में ही पदस्थ किया गया। ज्वाइनिंग नहीं करने पर विभाग ने महिला अधिकारी का वेतन जारी नहीं किया था, जिसके बाद अब उसने उन्होंने जो एक अपील लगाई थी हाईकोर्ट में, उसमें अब जो प्रमुख सचिव है महिला एवं बाल विकास विभाग की दीपाली रस्तोगी के खिलाफ हाईकोर्ट ने अवमानना का नोटिस जारी किया है कि उन, कि उन्होंने जब जवाब मांगा गया तो उस जवाब को नहीं दिया था। चौथी खबर जो हमारे पास आ रही है कि मध्य प्रदेश में लगातार जो है चीतों की मौत हो रही है, जो कि बाहर से लाए गए थे। उसके बाद अब इस मामले में नेशनल टाइगर अथॉरिटी ने चीतों को बचाने के लिए चीता स्टीयरिंग कमेटी का गठन किया है और ग्लोबल टाइगर फोरम के चेयरमैन राजेश गोपाल की अगुवाई में यह कमेटी बनाई गई है। ग्यारह सदस्यीय कमेटी कूनो में चीतों को बचाने का एक्शन प्लान तैयार करेगी और चीतों को लेकर कोई भी फैसला जो भी होगा आगे भी वो कमेटी कमेटी ही तय करेगी। इस कमेटी में दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया के चीता विशेषज्ञों को भी आमंत्रित सदस्य बनाया गया है।
दरअसल बताया जा रहा है कि 25 मई यानी कि गुरुवार को भी श्योपुर जिले में स्थित कूनो नेशनल पार्क में दो चीता शावकों की मौत हो गई थी और कूनो में अब तक कुल मिलाकर जो है छः चीतों की मौत हो चुकी है, जिनमें तीन शावक भी शामिल है। अब कूनो में सत्रह चीते और एक शावक ही शेष बचे हैं। वहीं पांचवी खबर जो आ रही है मध्य प्रदेश में चुनाव के संबंधित जानकारी है, उसमें बताया जा रहा है कि विधानसभा चुनाव को लेकर आयोग ने जो है तैयारियां तेज कर दी है और भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश पर मध्य प्रदेश में द्वितीय विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण 2023 की प्रारंभिक गतिविधियां भी 25 मई से शुरू हो चुकी हैं। प्रदेश में द्वितीय विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण की गतिविधि 4 अक्टूबर तक चलेंगी। इस दौरान नए मतदाताओं के नाम जोड़ने, मृत मतदाताओं के नाम हटाने, वोटर आईडी कार्ड में संशोधन के लिए जगह जगह पर शिविर लगाए जाएंगे और 23 जून तक बीएलओ जो है मतदाताओं के घर घर जाके इस संबंध में सर्वे करेंगे और मतदाताओं सूची में जो भी अपडेशन का कार्य है वो बीएलओ द्वारा जो है आगामी 23 जून तक किया जाएगा। तो ये थी मध्य प्रदेश की आज की हमारी पांच बड़ी खबरें। हम रोजाना आपको मध्य प्रदेश की पांच बड़ी खबरों की जानकारी देते रहते हैं और आगे भी देते रहेंगे। तो इन्हीं जानकारियों के लिए जुड़े रहिए एमपी न्यूज़ से और देखते रहिए MP news.
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।